नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से ssc adda 247 पर आपके अपने लॉर्ड रिपन सर यानी नवदीप सर के साथ। दोस्तों आज के इस शानदार जानदार से सेशन में हम लोग कुछ क्वेश्चंस करेंगे जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं। बस एक छोटी सी इंफॉर्मेशन ये कि अगर आप में से किसी ने अड्डा ऐप डाउनलोड नहीं किया तो फटाफट डाउनलोड कर लो। ये आपको सारे स्टडी मटेरियल वगैरह सब कुछ मिलेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। और साथ ही साथ आपको यह भी बता देता हूं कि अड्डा 247 ऐप को इंस्टॉल करने के बाद आप लोगों को अड्डा ऐप के अंदर होम पेज पे जाके, कम्युनिटी पे जाके एक्सप्लोर ग्रुप और जीएस बाई नवदीप सर को ज्वाइन कर लेना है। साथ ही साथ सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा आपके अपने परिवार ssc adda 247 को। और चलिए पहला प्रश्न, दो वस्तुओं के उन सभी संयोजनों को क्या दर्शाता है जिसे एक उपभोक्ता दी गई बाजार की कीमतों पर अपनी आय के स्तर के भीतर खरीदने में सक्षम है? That's a very nice question. जल्दी से आंसर करिए। What shows that all the combinations of two commodities that a consumer can afford at given market price and within the particular income level. ऐसा क्या है जो within the particular income level can be achieved, सिर्फ प्राप्त किया जा सकता है। दोस्तों इसका सही आंसर आपको बताना है। तो यहां पर आता है आपके लिए एक शानदार सा क्वेश्चन। चलो दोस्तों, तो इसका सही आंसर पता है क्या होगा? इसका सही आंसर हो जाएगा बजट लाइन। जो बजट लाइन होती है ना, बजट लाइन ही वो लाइन है जिस लाइन पर कोई भी व्यक्ति सीधे सीधे अपने जरूरत की चीजों को खरीदने में सक्षम है। जरूरत की चीजें तभी खरीदी जा सकती है जब बजट लाइन में काम हो, नहीं तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। अच्छा ये बताइए, कौन सा केंद्रीय संस्थान है जो कृषि ऋण की निगरानी और विनियमन करता है? That means who monitors and regulates the agricultural credit. और एग्रीकल्चरल क्रेडिट मतलब एग्रीकल्चर से रिलेटेड क्रेडिट को काम करने का जो आ, सेंस है वो कहाँ है? तो देखो दोस्तों, इसका सही आंसर हो जाएगा NABARD, National Bank for Agriculture and Rural Development. 12 जुलाई 1982 को इसकी स्थापना हुई थी। अगर भरोसा ना हो तो 17 दिसंबर को 17 दिसंबर 2023 को एमपीपीएससी का मध्य प्रदेश पब्लिक सर्विस कमीशन का प्री एग्जामिनेशन हुआ है 2022 वाला। आप जा करके इस एग्जाम को देखिए। यहां तक कि वो सिडबी की स्थापना के बारे में भी पूछा हुआ है कि सिडबी की स्थापना कब हुई थी, तो वो भी अप्रैल 1990 में हुई थी। 12 जुलाई 1982 को नाबार्ड की स्थापना हुई और यह प्रश्न पूछा हुआ है एग्जामिनेशन में दोस्तों। तो नाबार्ड हमारे लिए इतना ज्यादा जरूरी है। 17 दिसंबर 2023 को एमपीपीएससी प्री 2022 का पूछा हुआ क्वेश्चन है ये, अभी अभी मैंने इसको देखा है। अच्छा, साथ ही साथ ये भी याद रखो कि इसके अलावा जो हमारे पास पॉइंट है जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो क्या होगा। तो <clears throat> एक मिनट, कहां चला गया हमारा क्वेश्चन? हाँ, सेबी की स्थापना उन्नीस सौ बानवे में हुई थी। हालांकि स्थापित तो सेबी 1988 में हो गया था, लेकिन सेबी एक्ट बना था उन्नीस सौ बानवे में। फिर आता है आईआरडीए। ये जो आईआरडीए है, IRDA insurance regulatory and development authority के नाम से जाना जाता है। आईआरडीए का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? तो याद रखिएगा ये हैदराबाद में हेडक्वार्टर्ड है, हैदराबाद। और आरबीआई का हेडक्वार्टर्स कहाँ है? तो आरबीआई तो खैर मुंबई में हेडक्वार्टर्स है। आरबीआई की आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1935 में, 1 अप्रैल से आरबीआई ऑपरेट कर रहा है। आगे चल करके एक क्वेश्चन जल्दी से बताओ, श्री शाजी केवी इस समय पर अभी हेड है नाबार्ड के। अटल टिंकरिंग लैब निम्न में से किसकी संस्था द्वारा एक पहल है, या अटल टिंकरिंग लैब को किसने शुरू किया है? ये आपके लिए एक बड़ा महत्वपूर्ण प्रश्न होने वाला है। तो एक बार जल्दी से अटल टिंकरिंग लैब्स के बारे में बताइए। दोस्तों याद रखिएगा, अटल टिंकरिंग लैब्स जो है ना, यहां पर बच्चे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सीखेंगे। और ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सब्जेक्ट है, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सीखते हुए यहां पर बच्चे मेहनत करेंगे। पूरे भारत में लगभग 5400 प्लस अटल टिंकरिंग लैब्स बनाने की बात की गई है। और ये अटल टिंकरिंग लैब्स कौन से संस्था द्वारा एक पहल शुरू की गई है? तो याद रखिएगा, this is started by the NITI Aayog. NITI Aayog जो है national institution for transforming India, NITI कहलाता है। और ये नीति आयोग बहुत ही जबरदस्त काम कर रहा है। 1 जनवरी 2015 को इसकी स्थापना हुई थी। इसके पहले जो इसका प्रेसिडेसर था, तो प्रेसिडेंट कौन था? प्रेसिडेंट याद रखिएगा, इसका प्रेसिडेंट हुआ करता था योजना आयोग। योजना आयोग तो प्लानिंग कमीशन। 31 जनवरी 2014 को योजना आयोग खत्म कर दिया गया। अब ये बताओ, पृथ्वी की प्राकृतिक विशेषताओं जैसे कि पर्वत, पठार, नदियों, मैदानों, महासागरों आदि को दर्शाने वाला मानचित्र कौन सा मानचित्र कहलाता है? Maps showing the natural features of the earth such as mountains, plateaus, rivers, plains, oceans are known as, क्या कहलाता है और इसका सही आंसर क्या होगा? तो दोस्तों याद रखना, इसका जो सही आंसर है ना, इसका सही आंसर हो जाएगा रिलीफ मैप कहते हैं उसको, उच्चावच मानचित्र, या वह हमारे फिजिकल फीचर्स को दिखाता है। वो हमारे मैप के अंदर के जो भी प्राकृतिक स्थितियां हैं उन प्राकृतिक स्थितियों को दर्शाता है। फटाफट से दोस्तों एक काम करो, जल्दी से सेशन को लाइक कर दो जितने लोग लाइव हो, ये आप ही की जिम्मेदारी है। और चैट वैट करो यार। दिलवाड़ा जैन मंदिर कौन से राज्य में स्थित है? इतना बढ़िया ब्यूटीफुल क्वेश्चन है ये। दिलवाड़ा जैन मंदिर के डिजाइनर कौन थे? तो याद रखिएगा, दिलवाड़ा जैन मंदिर के डिजाइनर का नाम हुआ करता था वास्तुपाल, है ना। दिलवाड़ा जैन मंदिर के डिजाइनर कौन है? वास्तुपाल। और साथ ही साथ दिलवाड़ा जैन मंदिर के डिजाइनर अगर वास्तुपाल हैं तो डिजाइनर के साथ साथ यहां यह भी याद रखना है कि इसका कंस्ट्रक्शन किसने करवाया। तो दिलवाड़ा जैन मंदिर का कंस्ट्रक्शन करवाने के लिए जो जिम्मेदार हैं उस व्यक्ति का नाम है दोस्तों विमल शाह। और विमल शाह के बारे में एक क्वेश्चन आज सुबह सुबह मैंने पूछा था कि विमल शाह कौन से राजा के यहां मंत्री हुआ करते थे? तो याद रखिएगा, minister during Solanki Rajput rule, Solanki Rajputs rule in Gujarat. तो गुजरात में ये सोलंकी राजपूतों के शासन में एक मिनिस्टर, मंत्री हुआ करते थे विमल शाह, और उन्होंने वास्तुपाल से डिजाइन करवाया था राजस्थान के सिरोही जिले में। राजस्थान का एक जिला है सिरोही, और सिरोही जिले में एक जगह है जिसका नाम है माउंट आबू। इस माउंट आबू नाम की जगह पर यह मंदिर स्थित है, दिलवाड़ा जैन मंदिर। चलो आगे बढ़ें। गुड इवनिंग डियर स्टूडेंट्स, नमस्कार सभी को एक बार बहुत बहुत प्रणाम, स्वागत है आपका। ये बताओ पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? डोडा बेटा है, महेंद्रगिरी है, कोलारी बेटा है, अनाईमुड़ी है। अब देखिए यहां ऑप्शन में जिंदागढ़ा की बात ही नहीं की गई, जबकि पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? जिंदागढ़ा। जिंदागढ़ा चोटी का जो टोटल एलिवेशन है, टोटल ऊंचाई है, वह 1690 मीटर है। अब जिंदागढ़ा चोटी अगर 1690 मीटर ऊंची है तो यहां पे आपको यह बताना है कि करेक्ट आंसर क्या होने वाला है। तो देखो भैया, पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? और पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है महेंद्रगिरी। याद रखिएगा, महेंद्रगिरी पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है और महेंद्रगिरी का जो टोटल एलिवेशन है वो 1501 मीटर है। लेकिन इस प्रश्न में महेंद्रगिरी सही है, वैसे तो सही है जिंदागढ़ा चोटी। जिंदागढ़ा चोटी 1690 मीटर ऊंची है, यह आंध्र प्रदेश में स्थित है, आंध्र प्रदेश की अराकू घाटी में। ठीक है, याद रखना। चलो अब आगे चलते हैं। आगे चल करके हम यहां पर एक और क्वेश्चन आप लोगों से डिस्कस करेंगे, और वो क्वेश्चन क्या होने वाला है वह क्वेश्चन आपको बता देते हैं। देखिए दोस्तों, यहां पर अगला क्वेश्चन यह है कि बताइए शहीद लक्ष्मण नायक कौन से राज्य से हुआ करते थे? यहां पर शहीद लक्ष्मण नायक जो हैं, शहीद लक्ष्मण नायक कौन से राज्य से हुआ करते थे, यह हमारे लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, शहीद लक्ष्मण नायक कौन से राज्य से हुआ करते थे? तो देखो दोस्तों, शहीद लक्ष्मण नायक जो हैं, शहीद लक्ष्मण नायक हुआ करते थे ओडिशा से। नाम से ही क्लियर है, शहीद लक्ष्मण नायक ओडिशा। बहुत ही कमाल के व्यक्तित्व हुआ करते थे, इनकी कहानी मैं किसी दिन आपको सुनाऊंगा जरूर। गांधी जी ने निम्नलिखित में से किसे अजातशत्रु कहा था? और अजातशत्रु जो है, अजातशत्रु लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, भगत सिंह, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद में से किसे कहा था? तो यह याद रखिएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हैं, उन डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को ही अजात शत्रु कहा जाता है। अजात शत्रु का मतलब होता है जिसका कोई शत्रु ना हो, तो वह अजात शत्रु हो गया, है ना। तो जिसका कोई शत्रु नहीं वह अजात शत्रु, और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कहा जाता था अजात शत्रु। तो यह पॉइंट आपके लिए याद होना चाहिए। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए और भी क्वेश्चंस को हम लोग करने की कोशिश करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो ये है कि बताइए जल्दी से निम्नलिखित में से किस अखबार का संपादन दादा भाई नौरोजी ने किया था? कौन सा अखबार है ऐसा जो दादा भाई नौरोजी ने छापा था?
दोस्तों जो लोग लाइव हैं और लाइक नहीं कर रहे हैं सेशन को, बताइए हम उनको क्या कहें? कर सकते हैं आप इतना बाबू, आपके लिए ही है ये सेशन, किसी और के लिए ये सेशन नहीं है। रश्त गुफ्तार जो है वह नाम हुआ करता था दादा भाई नौरोजी द्वारा छापे गए अखबार का। वैसे तो यहां संवाद कौमुदी नाम का भी एक अखबार या पत्रिका है और संवाद कौमुदी नाम की पत्रिका को 1820 के आसपास शुरू किया था राजा राम मोहन रॉय ने और यह बंगाली भाषा में हुआ करती थी। राजा राम मोहन रॉय भारतीय पुनर्जागरण के जनक कहे जाते हैं या इन्हें कहा जाता है फादर ऑफ इंडियन रेनेसेंस। तो यह भी याद रखना। रश्त गुफ्तार कौन सी भाषा में था अगर आप इसे बता सको। पहले तो बता दूं आपको कि गुजरात में यह छप करके पहुंचा। अब आप बता दो रश्त गुफ्तार कौन सी भाषा में था। Which language was used to publish Rasht Goftar newspaper? ये क्वेश्चन है। गुजराती न्यूज़पेपर धरा, वेरी नाइस। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ करके दोस्तों एक अगले प्रश्न को करते हैं। इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना 1876 में किसके द्वारा की गई थी? ठीक है, जल्दी से बताइए। इंडियन नेशनल एसोसिएशन, इसकी स्थापना जो है वह 1876 में किसके द्वारा की गई थी? यह हमारे लिए एक अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो इंडियन नेशनल एसोसिएशन की जब जब हम लोग चर्चा करेंगे, याद रखिएगा इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की गई थी किसी और के नहीं बल्कि आनंद मोहन बोस द्वारा, और आनंद मोहन बोस ने इंडियन नेशनल एसोसिएशन को बनाया बसाया। भारत के संविधान के कौन से अनुच्छेद के अनुसार राष्ट्रपति संसद के स्थगन पर अध्यादेश पारित कर सकता है? मतलब which article in the Constitution of India empowers the President of India to promulgate ordinances when the parliament is in recess? जब संसद सत्रावसान पर हो, संसद न लग रही हो, जब संसद का सत्र चालू न हो, उस समय पर हमारे राष्ट्रपति टेम्परेरी कानून ला सकते हैं और उनको यह अधिकार मिला हुआ है। आर्टिकल है एक संविधान के अंदर, आर्टिकल 123। आर्टिकल 123 जो है ये कहता है कि भैया हमारे राष्ट्रपति जब चाहे तब केंद्र में कोई भी एक कानून ला सकते हैं। मतलब ऑर्डिनेंस ला करके बेसिकली एक टेम्परेरी कानून बनाया जाता है और ये टेम्परेरी कानून को आगे पार्लियामेंट कंटिन्यू करना चाहती नहीं करना चाहती, ये पार्लियामेंट के सेशन में आने के बाद पता चलेगा। पार्लियामेंट सेशन में आई, फिर उसने टेम्परेरी कानून को या तो खत्म कर दिया या फिर टेम्परेरी कानून को परमानेंट कर लिया, क्योंकि पार्लियामेंट ही एक्ट बनाती है। टेम्परेरी कानून बनाने के लिए, टेम्परेरी एक्ट बनाने के लिए तो राष्ट्रपति का ऑर्डिनेंस ही काम आता है। ठीक है, तो राज्यपाल इसी काम को करें अगर केंद्र में राष्ट्रपति करेंगे और राज्यपाल इसी काम को करें राज्य में, तो आर्टिकल 213 के अंडर ये आता है। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे चलकर एक और क्वेश्चन है। केरल सरकार के द्वारा 14 जनवरी 2020 को सर्वोच्च न्यायालय में नागरिकता संशोधन अधिनियम के विरुद्ध याचिका दायर करने के लिए भारत के संविधान के किस अनुच्छेद का प्रयोग किया गया था?
Which of the following articles of the Constitution of India was invoked by the Kerala government to file a petition against the Citizenship Amendment Act of 2019 in the Supreme Court on 14th of January 2020? बताइए जल्दी से सही आंसर क्या होने वाला है ना, फटाफट इसका जो है इसका आंसर कीजिए। और आंसर करने के लिए आप सभी लोगों को, ठीक है, आंसर करने के लिए आप सभी लोगों को यहां पर जाना है। फटाफट बताओ, ठीक है, जल्दी से बताओ। हाँ, वेरी नाइस। तो इस तरह से जो हमारे स्टूडेंट हैं उन्होंने बिल्कुल सही आंसर किया है, और जो बिल्कुल सही आंसर आप लोगों ने किया है उस बिल्कुल सही आंसर से क्या समझ सकते हैं हम लोग। चलो, अरे भाई एक ये स्टूडेंट है जिसका नाम है मिस्टर अल्तमश, इसने देखो उर्दू में लिखा हुआ है ना कुछ यहाँ पे, आप लोगों को समझ में आ रहा है उर्दू में क्या लिखा हुआ है इसने? इसने लिखा हुआ है कि मैं आपको नहीं समझ पा रहा हूं सर, <laughs> है ना, I don't understand you sir. तो ये उर्दू में लिख करके गए हैं। खैर फिलहाल हम यहाँ पर आपके आर्टिकल 131 पर आ जाते हैं जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के तहत आ, इसके विरोध में लाया गया था। बहरहाल आगे बढ़ करके मैं कुछ चीज़ें आपको और बताना चाहूँगा। भारतीय संसद के संदर्भ में शून्यकाल का मतलब क्या होता है? What do you mean by the zero hour? ये आपके लिए क्वेश्चन है, ठीक है, जल्दी से बताओ। What do you understand by the zero hour? Zero hour मतलब संसद जो है ना हमारी, संसद में हमारी अगर भारत का कोई फीचर है, भारत का फीचर, तो वो भारत का फीचर क्या है? तो याद रखिएगा भारत का सिर्फ एक ही फीचर है जो हमारे पास मौजूद है, और वो भारत का फीचर है कि हमारे पास शून्यकाल है। और शून्यकाल बेसिकली क्या होता है, तो याद रखना कि जो time immediately after the question hour दिया जाता है वही शून्यकाल कहलाता है। <laughs> ठीक है, इसको क्या कहते हैं? इसको शून्यकाल कहते हैं। आगे बढ़ें, एक और क्वेश्चन है हमारे सामने। ये बताइए यूरोपीय संघ का वह देश जिसने एकल मुद्रा यूरो को अंगीकार नहीं किया। अरे ये लैंग्वेज जो है वो उर्दू थी, उर्दू में अल्तमश नाम का एक स्टूडेंट है, वो कहना ये चाह रहा था कि हम आपको नहीं समझ पा रहे हैं, मतलब मुझे आप, I don't understand you, ऐसा वो कहना चाह रहा था। और ठीक है, कोई बात नहीं। <laughs> अब जो उर्दू बोलेगा वो थोड़ी ना मुझे समझ पाएगा, मैं अंग्रेजी बोल रहा हूं ना, उर्दू वाले को अंग्रेजी थोड़ी समझ आएगी।
ठीक है, चलो आगे बढ़े। तो देखो बाबू, यहां पर सही आंसर आप याद रखिएगा यूके। यूके का मतलब है ब्रिटेन। ब्रिटेन, आप लोगों ने यह भी सुना होगा कि ब्रिटेन ने अपने आप को ब्रिटेन ने अपने आप को यूरोपियन यूनियन से बाहर करवा लिया था। अब यूरोपीय संघ एक ऐसी बॉडी है जिसके अंदर 28 देश हुआ करते थे। यूरोप चला गया और यूरोप में यूरोपियन यूनियन की एक मुद्रा, यूरोपियन यूनियन का एक पासपोर्ट जो अलग अलग देशों द्वारा यूरोपियन यूनियन के अंदर चलाया जा सकता है। मतलब आप कभी यूरोप घूमने जाइए तो जितने सदस्य देश हैं यूरोपीय संघ के, उन देशों में आप एक ही पासपोर्ट पर आराम से घूम सकते हैं। यूरोपियन यूनियन आपको ये फायदा देता है। क्या छोटे छोटे देश हैं यूरोप के, कोई बड़े बड़े देश तो है नहीं। तो अब आपको एक देश से दूसरे देश जाना है, पता चले तीन घंटे की ड्राइव के बाद आप दूसरे देश पहुंच गए। अब दूसरे देश में पहुंचने के लिए फिर से आप वही प्रोसेस फॉलो करें। तो यूरोपियन यूनियन जो है इन सभी देशों का एक समूह है जिसने कॉमन मुद्रा लागू कर ली कि भाई लोकल मुद्रा तो चलो ठीक है, लेकिन एक कॉमन करेंसी हो जाए तो ठीक रहेगा, सभी लोगों को घूमने भागने में आसानी रहेगी। ये खास बात है, ठीक है। हाँ, एसएससी जीडी का क्लास ले लेंगे <laughs> तो दिलवा देंगे आपको। चलो भैया, नितेश गुप्तवंशी कह रहे हैं सर जय श्री राम। अच्छा मान लो कि मैं आपको पढ़ाते पढ़ाते जय श्री राम बोलूंगा भी, तो क्या आपका सिलेक्शन हो जाएगा? ये आपसे एक क्वेश्चन है, है ना। मुद्दा यह है कि आपका सिलेक्शन होना चाहिए दोस्त। भगवान तो मान लीजिए आपके साथ ही हैं, ठीक है। तो अगर रुको यार, बहुत ज़्यादा कमेंट कर रहे हो, तीस मिनट के लिए आपको जाना पड़ेगा दोस्त, गुप्तवंशी साहब। <laughs> ठीक है, एसएससी जीडी की क्लास दिलवा देंगे दोस्त। फिलहाल देखो दोस्तों आगे बढ़ते हैं तो एक और क्वेश्चन हमारे पास आता है कि ये बताइए केप कैनवेरल सॉरी कैनवेरल किस देश के उपग्रह प्रक्षेपण स्थल का नाम है? और दोस्तों ये सही आंसर है यूएसए का। अब आगे चलकर एक और क्वेश्चन है हमारे सामने, ये बताना है दो वस्तुओं के उन सभी संयोजनों को दर्शाए उपभोक्ता दी गई आय के भीतर खरीदने में सक्षम है। ये तो बजट लाइन है यार, मैंने पहले ही बता दिया है। हाँ, कौन से बैंक की स्थापना मुथैया चिदम्बरम चिदम्बरम चेट्टियार द्वारा चेन्नई में उन्नीस सौ सैंतीस में की गई थी? ये आपका क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का आंसर कीजिए फटाफट से। कौन सा बैंक है, क्या है इसका सही आंसर, जल्दी से बताओ। ठीक है, तो जल्दी से देखिए सही आंसर क्या होने वाला है। याद रखिएगा ये जो सही आंसर है ना इस बैंक का, वह होने वाला है इंडियन ओवरसीज बैंक।
अब दोस्तों देखिए, <clears throat> मैं आपको जो जानकारी देना चाहता हूँ वो जानकारी आप बड़े ध्यान से ले लीजिए। अगर आप CSIR की प्रॉपरली तैयारी कर रहे हैं तो CSIR की तैयारी करने के लिए हम आपके लिए लेकर के आए हैं कुछ खास, और आपको गूगल पर जाकर के सीधे सर्च करना है यहाँ पे अड्डा 24/7। जैसे ही आप अड्डा 24/7 सर्च करोगे, ये देखिए अड्डा 24/7 सर्च करते ही यहाँ पे ऑल कोर्सेज का ऑप्शन आएगा। ऑल कोर्सेज में जाइए, ऑल कोर्सेज में जाने के बाद एसएससी में पहुंचिए और CSIR SSC के सामने ही है। देखो 14 जनवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे और ये जो CSIR है, इस CSIR में मैं ही अकेला आपको पूरा जीके और जीएस कवर करवा रहा हूँ। ज्योग्राफी, हिस्ट्री और पॉलिटी ये मैं आपको कवर करवा रहा हूँ। ये जो बैच है, ये बैच आप Y263 कूपन कोड लगा करके ले सकते हो, क्योंकि देखिए अभी जो आप बैच देख रहे हैं NY75, ये एक कूपन कोड लगा हुआ है। इसके बाद डिस्काउंट जो है आपको 75% का मिल रहा है, लेकिन मेरे कोड को यूज़ करेंगे तो 77% का डिस्काउंट मिलेगा। आप इसको रिमूव करिए, फिर यहाँ पे आप मेरा कोड लगाइए Y263। जैसे ही आप Y263 लगाओगे ना, देखो अप्लाई करते ही ये 3909 का हो जाएगा। तो CSIR का सेक्शन और असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर का जो बैच है यह है आपको बहुत ही सिंपली कितने में मिल जाएगा, कूपन कोड आपको लगाना पड़ेगा Y263, और Y263 कूपन कोड से ये आपको मिल जाएगा 3909 का ओनली। लेकिन अगर आपको GD लेना है, अगर आप GD का बैच लेना चाहते हो तो आप एक काम करो, आप यही गूगल पे अड्डा सर्च करो, एसएससी पर जाओ, एसएससी में जाने के बाद देखिए एसएससी जीडी सामने है, और एसएससी जीडी का जो एसएससी जीडी कांस्टेबल का महापैक है, एसएससी जीडी कांस्टेबल का महापैक भी ले सकते हैं, और चाहे तो एसएससी जीडी कांस्टेबल का फाइनल सिलेक्शन बैच भी ले सकते हैं। जीडी कांस्टेबल का जो फाइनल सिलेक्शन बैच है वो पाँच सौ निन्यानवे रुपये का है, लेकिन ये NY75 कूपन कोड लगने के बाद आप इसे क्रॉस करिए और बाय नाउ करने के बाद आप यहाँ पर कूपन कोड लगाइए Y263। जैसे ही Y263 अप्लाई करेंगे, देखिए पाँच सौ इक्यावन रुपये का ये वीर 2.0 बैच आपके लिए मिल जाएगा। तो भैया कूपन कोड याद रखिएगा, कूपन कोड होने वाला है Y263। Y263 लगा डाला तो लाइफ झिंगा लाला, ठीक है। So thank you dear students, फिर मिलते हैं, बाय बाय, टेक केयर। अल्तमश यार तुम्हें तो पसंद ही नहीं था तो क्लास इसीलिए ख़त्म कर दिए दोस्त।